समस्कार दोस्तों, मैं राकिस कुमार मैं इस वक्त जो गौरो और धर्मिन सरका एक परिच्छा उन्होंने कराया था उसी परिच्छा से उत्रिन होने वाली सबसे आवल दर्जे पे आ रही लड़की का उप्रयास कैसा रहा, यह सारी बाते हम आप जानेंगे क्या नाम है आप खाप से मेरा नाम अंतिमा मौरिया है काउन सी परिच्छा थी पूरा डिटल पहले हमें बताएं सर्व मैं धर्मिन एंड गवरो कंपूर्टर एजुक्वेशन में में वहाँ पर कोचिंग करती हूँ तो क्या मतलब परिच्छा में जो पेपर में आया था क्या कुछ आया था कुछ बताएं इस पढ़ाई में आपका सबसे ज़्यादा सहयो किसका था सर्व सबसे ज़्यादे सहयो मेरे परिंस मेरे माता पीता खत्हा और सबसे अधिक सहयो मेरी बहनों का पापा ममी क्या करते थे क्या डाटते थे या बताते किस प्रकार से आपको बताते थे मुझे कभी मेरे ममी पपा पढ़ने के लिए डाटे नहीं, मुझे कभी डराते नहीं थे, मुझे समझाती थे कि बेटा पढ़ो, मुझे अगर मैं कभी कहती थे कि मेरा मन नहीं है, मैं पढ़न नहीं पाऊंगे, तो मुझे मोटिवेट करते थे, मुझे एक पैरन्स होने से प खाना खाने बढ़ते हैं मेरे सारी चीज़े पढ़ाते हैं और बताते हैं कि मैंने पढ़ाई हमें कहां तक पहुँचा सकती हैं मेरा जो मोटिवेशन हो हमेसे अपने लच की तरफ मुझे कराते हैं शुरुआत यहीं से होती है, बच्चों को माता-पिता की तरफ से जितना प्रसाहित और जितनी बाते बताई जाती है, जितना गाइडलाइन्स की अनुसार रखा जाता है, बताया जाता है कि ऐसे-इसे करना चाहिए, अच्छा मेडल कौन सा क्या क्या मिला था, उसमें आपको चले जाते हैं यह बच्ची, हमारे साथ इनकी मम्मी जुड़ चुकी है, क्या नाम है सबसे पहले बताएं, मेरा नाम है सरसुती, मैं गुठमा की रहने वाली हूं, हम्मे बच्चों को तीन बज़े बहुर उठाती हूं, श्या बच्चों पढ़ाई कि उनके समय देती हूं इसके बच्ची, फína का उनके खाना खिला थीन देती हूं, श्या बाध़े बच्ची, खुर्च फिर जाती है, यह बच्ची, फिर जाती है, जब चार बज़े खुरती हैं तो कोची फिर जाती है करने वाले जो होते हैं हैं वाकई में वो सारा कार्श संभोग कर सकते हैं बच पढ़ाई के लिए जिस प्रकार से ये लोग इतनी मेहनत करते हैं कि सारा काम स्वयम करने के बाद बच्चों को एक नई दिसा देते हैं तब यहां तक पहुंच पाते हैं बच्चे देखिए जब आप पेड़ लगा दि देने के बाद ये जो हंसिल हुआ है आज इस बच्ची को ऐसे ही सिस्टम से लोग बेवस्था से यहां तक लेया पाते हैं बच्चों को और क्या खाना चाहते हैं जो आप देख रहे हैं आज आपको तो उनको क्या खाना चाहते हैं कि बच्चों को कैसे पालना चाहिए कैसे बच्चु पढ़ाना चाहिए क्या कहते हैं बच्चु पढ़ाना चाहिए क्या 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 चाहिए बच्चु पढ़ाना चाहिए बच्चु पढ़ाना चाहिए बच्चु पढ़ाना चाहिए बच्चु पढ़ाना चाहिए तो अंदर बिल्कुल खतम हो जाएगा वाकई में और इनके पिताजी से मिलने का और जाने का प्रयास हम करेंगे क्या नाम है अपना नाम मेरा नाम राजेन प्रसाद है मैं बच्चों के कहते हैं कि पहले पढ़िए उसके बाद समय निकाल कर जो बचे उसमें जो अनबाटे थ करनी चाहिए इस वीडियो से हमें समझदारी जनकारी और एक अनबोर जरूर लेला चाहिए कि बच्चों को हमें किस निकाह से देखना चाहिए